नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका डैनलो मैं बहुत ही असान सब्दों में समझने वाले है आर्टिकल 42 क्या बात करता है आर्टिकल 42 बैसिकली बात करता है जो की प्रोवीजन है लाइक जस्ट एन हुमेन कंडिशन ऑफ और वर्क एन मैटरीटी रिलीव के बारे में बात क किया जाए कि state employees people जो होते हैं basically companies में या फिर organization में so company में या फिर organization में जो भी उनको पब्लिक service प्रोवाइड करते हैं so इन चाहे तो वो construction work में हो या फिर banking sector में हो या फिर sanitation sector जैसे साब सफाई करमचारी हो गया banking sector में काम करने वाला करमचारी हो गया यह फिर construction work में काम कर रहे हैं तो इनको safety चाहिए होता है okay so most of the Indian population as you know की poor है अभी भी इसमें क्या है कि उनको एक तरीके से पैसे भी कम मिलते है इसके लिए और उनका safety भी कम रखा जाता है उसका भी मदे नजर बहुत ही कम रखा जाता सेफटी वगेरा का भी एक तरीके से जो एक तरीके से देखा जा सेफटी प्रोपर नहीं होता है कोई भी सेक्टर में देख लिया जाए इंप्लाइज वर्क कर रहे हैं जो भी काम कर रहे हैं चाहे तो वो मेल हो या फीमेल हो और लोग क्वालिटी के इनवर्मेंट में काम करते हैं उनको इनवर्मेंट में वैसा नहीं मिलता है जैसे कि साब सफाई करने वाला सेनिटेशन वर्क कर जो होते हैं उनको देख लिया जाए तो सफाई करमचारिक का भी यहीं हाल देश में ओके सो आर्टिकल 42 यह सुनिचित करता है कि गौर्मेंट यानि कि स्टेट गौर्मेंट ऐसा कोई पॉलिसी बनाए यानि कि सेंटर गौर्मेंट कोई ऐसा पॉलिसी ताकि एक तरीके से उसका implementation हो सके इनके safety को लेकर जैसे कि अगर बात कर लें construction worker के लिए उनका कोई safety नहीं है जैसे अभी बात किया था earlier अगर बात करें जो female employees जो होते हैं जो female employees उनका भी कोई एक तरीके से जब उनका उनको maternity relief यानि कि maternity leave नहीं मिलता था सो maternity leave नहीं मिलने की वजह से उनको दिखकत होता था था कि उनको job छोड़ दिना पड़ता था सो बैसिकली अगर आगर आटिकल 42 को उसांस तरीके समझे आटिकल 42 6 to ensure human work conditions and provide for maternity relief so it states that the state shall make provision okay for securing just and human condition of work for maternity relief okay so it is a principle of socialist nature जैसे कि मैंने बताया था कि DPSP में socialist principle है Gandhian principle है तो ऐसे करके बताया गया है and dedicated to achieve social and economic welfare of the people social and economic welfare of the people with the objective to establish India as a welfare state because welfare state इंडिया है for the people है democracy है यहां पर तो यहां पर सुनी स्टिस होना चाहिए सबका right और उनका जो एक तरीके से जो quality of work जो है जिस environment में वो काम कर रहे है वो quality को उनका standard को थोड़ा सा बढ़ाया जाए ताकि उनका safety हो सके अगर essential feature of article 42 की बात करें जो है जैसे कि अगर अभी तक तो article 42 के बारे में समझें लेकिन डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स of state policy में इसके कुछ essential feature जो बताए गया है जैसे कि यह direct करता है state को कि वह ऐसा कानून बनाए जो कि just and human condition उनके जो work कर रहे हैं और जो काम कर रहे हैं उनकी जो female है उनका maternity benefit मिले उनको एक तरीके से और कुछ principles ऐसे हैं जो कि non-justifiable है that means कि this principle cannot be enforceable by यह court of law जाइड सी बात है कई वार इसके एक तरीके से enforcement नहीं हो बात है डिरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिशी है बहुत सारी चीजे जो सोचलिस प्रिंसिपल उसका enforcement नहीं होने के वजाए यह है कि एक तरीके से कई वार करप्सन होता है due to political scenario ऐसा हो जाता है तो उस स्टेट पॉलिशी ओके और यह इंपोज करता है duty on the central as well as the state government to apply this principle in making laws relating to maternity relief okay and जो की working condition है जो factories वगेरा में industry factories में जो महिलाएं काम कर रहे है जो workers काम कर रहे है उनके जो rights है उनका जो safety है उसको को सुनिचित करेगा so article 42 भी यह बताता है कि महिलाओं को maternity relief मिलना चाहिए so its aim to create such working condition that each and every employee will be motivated to work efficiently okay and it is also aims to ensure maternity benefit for the female workers okay तो उनको यह मिलना चाहिए basically ऐसा बात यहां पर कहा गया है so अगर इसकी बात करें तो कुछ जैसे की maternity relief जो maternity benefit act 1961 एक है maternity benefit okay इसमें क्या था कि पहले क्या था कि जो महिलाओं को जो इनको एक तरीके से एक फॉर्म पेड मैटरिटी जहां भी वो काम कर रही है उनको salary मिलेगा और उनको leave मिलता था 12 weeks का जो कि अब कर दिया गया है 26 weeks का समझें और prenatal जो होता है उस case में उनको six weeks से लेकर 8 weeks तक बढ़ा दिया गया है और अगर कोई महिला ऐसी है जिनका दो बच्चा पहले से है और उसके वाद उनका तिसरा बच्चा होने वाला है तो ऐसे case में उनको यानि की 12 हपतों का ऐसा 12 हपतों का दिया जाता है इसे cases में 12 weeks का maternity leave से अगर थड़ थड़ चिल्रें के case में ओके और अगर serogate mother जो होती है उनको वह भी इंटाइटल है इस सीच के लिए 12 weeks of maternity leave 12 weeks serogate mother और यह तो benefit इनको मिलता है और who page for maternity leave की कौन पे करेगा तो जहां वो काम कर दी है तो जो employer है उसको pay करना पड़ेगा female employee को पूरा full salary during the entire time she is on maternity leave कि इस समय में वो maternity leave में है उस समय का पूरा entire जो amount है उसको जो महीने का जितना भी salary मिलता है वो उसको मिले गया एक case है municipal corporation of Delhi versus female workers municipal corporation of Delhi versus female workers यह 2000 का case है 2000 का सो इसमें क्या हो तक female workers who are not regular workers but were temporary workers claimed that they were entitled to maternity benefit that are available to regular workers अब यह क्या है कि जहां भी काम कर रही है वो regular employee नहीं थी यानि रेगुलर worker नहीं थी वहां का लेकिन जो रेगुलर worker थे उनको जो काम कर रहे थे उनको maternity leave मिल रहा था पर इनको नहीं मिल रहा था तो ऐसे case में इन्होंने court को approach किया so court ने held किया that the maternity benefit act 1961 are in line with article 39 and article 42 कि ट्राइट तो मिलना चाहिए safety तो at least यह women's का यानि महिलाओं का यह अधिकार है और यह आर्टिकल 42 का भी वाइलेशन है आर्टिकल 39 का भी वाइलेशन है तो यह state करता है that female employee को compelled नहीं किया जाए work करने के लिए at the time of pregnancy जो भी एक period है so advanced pregnancy so as it would be a harmful for her okay so ऐसा कहा गया and for that reason उनको six weeks of maternity leave यानि की maternity leave leave provide किया गया ऐसे case में okay after delivery six weeks okay अगर बात करें factories act 1948 में तो इसके यह भी एक तरीके से regulate करता है labor law में कुछ safety होते है health होते है safety होता है leave होता है या फिर welfare उनके welfare के लिए जो workers factory में काम कर रहे हैं जाहिर सी बात है उनका rights को कौन सुनिचित करेगा तो यही सब जो policy है article 39 article 42 यह सब प्रोटेक्ट करता है एक तरीके से rights okay तो इसका जो फैक्ट्रीज एक्ट का जो फैक्ट्रीज एक्ट का सेक्शन सेवन यह जो है वो बात करता है कि यह occupier insure करेगा कि safety welfare और हेल्थ जो worker का हो जो काम कर रहे हैं उनका safety सुनिचित किया जाए चाहे तो फीमेल है तो उनका जो rights है वो मिले और मेल जो हैं उनके लिए जो rights है तो सब को एक तरीके से equally treat करें और जो उनके safety कर लेकर measures लिया जाए या फिर welfare या फिर health को लेकर तो यह सारी चीजों को सुनिचित करें थैंक यू सो मच आर्टिकल 42 खतम हो गया